हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं इस यूट्यूब चैनल का वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़, जो कि Loop Admin Panel की वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ है। ये एप्लीकेशन यूज़ होती है content management system, E-Commerce, shopping carts, inventory, online inventory portal, news magazine portal, online mock examination portal, online billing software, online POS software, simple billing software for shopkeepers and shops, accounting software for proprietor. इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, आपको हमारे सभी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ के अपडेट्स मिलती रहेंगी। अभी तक हम प्रीवियसली देख चुके हैं लॉगिन करना, product, party, estimate, bill, section and categories, payment receipt create करना, एडिट करना, अपडेट करना, ये हम देख चुके हैं। इस वीडियो में हम इस एडमिन पैनल का, इस सॉफ्टवेयर का, एप्लीकेशन का अगला फीचर्स हम देख रहे हैं जो पेजेस क्रिएट करने के बारे में है, वेब पेजेस के बारे में है। Web पेजेस क्रिएट करना, अपडेट करना और उसमें कोई मॉडिफिकेशंस है और उसको आ, किस तरीके से कौन-कौन से उसमें फंक्शंस अवेलेबल हैं, ये हम इस वीडियो में देखेंगे। जैसा कि आपके सामने आ, एक पेज का लेआउट खुला हुआ है, इसको ओपन करने के लिए मैंने यहाँ से ये नाइन पॉइंट्स करा है। बिफोरली आप लॉगिन कर लीजिए, लॉगिन करने के लिए आप फर्स्ट वीडियोस देख लीजिए। इसमें फर्स्ट कॉलम में ही फर्स्ट लिंक है, पेज के नाम से है, पेज वाला आप ओपन कर लीजिए। जो प्रीवियसली क्रिएटेड पेजेस होंगी वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगे। जितने भी प्रीवियसली क्रिएटेड पेजेस हैं वो डिस्प्ले में आ जाएंगे, जो भी अभी तक बनी हुई हैं। इसमें पहला एक बना हुआ है सर्च बॉक्स, अगर आपको कोई चीज़ सर्च सर्च करके किसी पेजेस को फाइंड आउट करना है, ज़्यादा पेजेस हैं तो, और इधर टाइप करने के बाद आपको इधर सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे तो वो पेजेस फ़िल्टर में आ जाएगा। जैसे मैं इसमें करियर सर्च करता हूँ, सर्च करके ये मैंने क्लियर करा तो मेरा जी ये क्लियर हो गया। अब मुझे वापस मैंने हटाया, सर्च करा तो मेरे सारे आ गए। नंबर ऑफ़ पेजेस एक बार में डिस्प्ले में कितना दिखें, जैसे मैंने यहाँ 50 सेलेक्ट कर दिया, अब मुझे एक बार में 50 दिखेंगे। इसमें 17 पेजेस हैं, नंबर ऑफ़ पेज 17 दिख रहे हैं। मल्टीपल पेजेस मतलब एक बार में 10 दिख रहे हैं तो मेरे अब दो पेज बन गए। पेज नंबर 2 पे जाने के लिए ये वाला फंक्शन है। बहुत ज़्यादा पेजेस होते हैं तो हम उनको मल्टीपल सेट्स में डिवाइड कर देते हैं, तो यहाँ से आप सेट चूज़ करके उनको फ़िल्टर कर सकते हैं। सेट के अकॉर्डिंग आप उसको अलग-अलग कर सकते हैं। न्यू करने के लिए आपको ये ग्रीन कलर का जो प्लस बटन है, आप इस पर प्रेस करेंगे तो आपका न्यू पेज क्रिएट करने का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा।
ओके, न्यू करना है या अपडेट करना है, हम इसको फिल करेंगे और सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे मैं आपको एक एडिट करना बता देता हूँ, आप न्यू का और एडिट का सेम फंक्शन है। जैसे मैं इसको एक डेमो पेज है, इसको मैं एडिट कर रहा हूँ। आप न्यू भी करेंगे तो आपको टाइटल भरना होगा। टाइटल आपका जो भी वेब पेज का टाइटल जो आपको डालना है। टॉप, टॉप इसको कहते हैं, जैसे ये इस वेबसाइट में जो डब्ल्यू थ्री की वेबसाइट है इसमें ये दिख रहा है एच टी एम एल Browser का जो टाइटल है उसको टॉप, टॉप नाम दिया गया है। टॉप आप यहाँ पर इसको डिस्क्रिप्टिव आपको दो को दो दोनों में दिखा रहा है, अप टू 200 कैरेक्टर्स तक अलाउड हैं। तो आप कोशिश करें कि पूरा 200 कैरेक्टर्स यूज़ करने की कोशिश करें। जो टॉप में आपने मेंशन किया वही चीज़ कॉपी पेस्ट कर दीजिए अलाइस में। अलाइस ये है जो हमारा आफ्टर डोमेन नेम के बाद जो दिखता है डेट is alias. जैसे उसमें ए एस पी लगा हुआ है, हमारे केस में ज़रूरत नहीं है। जैसे मैं इसको मैं कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, ये मैंने पेस्ट किया, जैसे ही हटूँगा ये ऑटोमेटिक उसको एलियास जो भी यू आर एल का जो फॉर्मेट होता है उसमें कन्वर्ट कर देगा। यहाँ पर मुझे सेट सेलेक्ट करना है कि इस पेज का कितने कौन से सेट में आपको सेट करना है। जब बहुत ज़्यादा पेजेस होते हैं तो हमें कैटेगराइजेशंस करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे यहाँ पर एक ही सेट बना हुआ है, एक और सेट बनाने के लिए आप ये प्लस बटन पे क्लिक करेंगे तो वो आपका एक और सेट बनाने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप टाइपो ऑटोमेटिक आ गया पेज, ये भरने का ऑप्शन नहीं आएगा। पेरेंट सेलेक्ट करना है, मल्टी ज़्यादातर ज़्यादा पेजेस होते नहीं हैं तो इसमें नेस्टेड करने की आवश्यकता नहीं है, नेस्टेड करने की ज़रूरत नहीं है। हम 1 2 3 4 जितने भी कैटेगरी के नाम, कैटेगरी का एलियास, ऑर्डरिंग, इनेबल और स्टोर। इनेबल मतलब हमारे सिस्टम में वो दिखेगा, स्टोर का मतलब वो बाहर वेबसाइट के आउटपुट पे स्टोर में दिखेगा। ये कैटेगरीज की सिलेक्शन से इस कैटेगरी की कोई पिक्चर हो तो आप उस पिक्चर में डाल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, सेव कर देंगे। सेव करने के बाद इस वाली टैब को आप क्लोज़ कर देंगे और इस रिफ़्रेश बटन को क्लिक कर देंगे तो जो न्यू आपकी जो न्यू सेट बनी है वो यहाँ पर लिस्ट में ऑटोमेटिक अपेंड हो जाएगी, अमेंडमेंट हो जाएगी। पेज का पूरा कंटेंट यहाँ पर आप जो भी टाइप कर देंगे वो आ जाएगा। और मान लीजिए कि आपका कंटेंट जो है योगेश फॉन्ट में है, कृतिदेव फॉन्ट में है, देवलिसिस फॉन्ट में है, किसी पर्टिकुलर कीबोर्ड लेआउट में है, रेमिंगटन कीबोर्ड जो होता है, इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड होता है, उसमें किसी पर्टिकुलर में है, तो यहाँ पर उसको यूटीएफ कन्वर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यूटीएफ कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर ऑलरेडी टूल दिया हुआ है, आपको किसी दूसरे टूल्स पे डिपेंड नहीं होना है, आपको यहीं कन्वर्ट आप इसको कर सकते हैं। जैसे योगेश में है तो योगेश का पूरा टाइप किया हुआ कंटेंट यहाँ पेस्ट करेंगे, योगेश बटन पे प्रेस कर देंगे।
कृतिदेव का कंटेंट है तो कृतिदेव, देवलिसिस का कंटेंट है तो उसको यहाँ पेस्ट करेंगे और इसको बटन को प्रेस कर देंगे। ऐसे ही मल्टीपल, अगर कुछ और भी इसमें कीबोर्ड्स लेआउट होते हैं वो भी बहुत जल्दी इसमें अमेंडमेंट कर दिए जाएंगे। और इसको यहाँ कन्वर्ट करने के बाद इसको आप वापस प्रेस कर देंगे तो ये आपका कंटेंट यहाँ पर डिस्प्ले में आ जाएगा। इसी में आपको कोई पिक्चर करना हो अपलोड, कोई पिक्चर आपको डालनी है तो किस जगह पे डालनी है पहले वहाँ पर आप कर्सर रख लीजिए। जैसे मुझे यहाँ प्रीफिक्स में यहाँ पर डालनी है, एंड में डालनी है, बीच में डालनी है, जहाँ भी डालना है वहाँ मैंने कर्सर रख लूँगा। कर्सर रखने के बाद ये ब्राउज़ बटन दिख रहा है, ब्राउज़, क्योंकि फायरफॉक्स है तो ब्राउज़ दिख रहा है, क्रोम होगा तो चूज़ फाइल दिखाएगा। मैंने यहाँ सेलेक्ट करा, सेलेक्ट करने के बाद मैं एक फ़ाइल चूज़ करूँगा। फ़ाइल चूज़ करने के बाद जैसे मैं यहाँ से एक फ़ाइल चूज़ कर लेता हूँ डेमो के लिए, मैंने एक फ़ाइल चूज़ किया और अपलोड पिक्चर कर दिया। जैसे ही मैं अपलोड करूँगा ये फ़ाइल अपलोड हो जाएगी और जहाँ मेरा कर्सर था वहाँ पर फ़ाइल ऑटोमेटिकली अमेंडमेंट हो जाएगी। अब मुझे क्या करना होगा, मुझे इसको देना होगा कि इसकी विड्थ वगैरह देनी पड़ेगी, उसका साइज़ वगैरह देना पड़ेगा। हो सकता है ये ज़्यादा विड्थ की हो, ज़्यादा बड़ी हो, या हमें अलाइन नहीं करना हो तो हम यहाँ पर हंड्रेड परसेंट विड्थ दे देंगे। विड्थ मीन्स ऑटोमेटिक जो भी विंडोज़ की साइज़ हो उसमें फिट हो जाए। ये हमने हंड्रेड परसेंट दे दिया, हाइट देने की ज़रूरत नहीं है। इतना करके आपको ओके कर देना है। जो भी Browser की विड्थ होगी उस पर ऑटोमेटिक ये आपको दिखने लगेगा। अब इस, इसको कर, इतना करने के बाद आप इसको सेव बटन पे क्लिक कर देंगे, ये सेव हो जाएगा, आपको एक ओके का मैसेज आ जाएगा। अब हमें देखना है कि इस Web Page का प्रीव्यू क्या है। जैसे मैं इसको सेव कर देता हूँ, ये मैंने सेव कर दिया। अब मुझे इसका प्रीव्यू देखना है तो मेरे को इस एलियास को आप कॉपी करिए, आपके यूआरएल पे जाइए, वेबसाइट की यूआरएल पे जाइए और वेबसाइट का डोमेन के एंड के बाद स्लैश लगा के इस एलियास को डाल दीजिए। अगले वर्जन में मैं अमेंडमेंट करने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पर एक मैं लिंक बना दूँ कि उस लिंक पे जैसे ही क्लिक करें तो वो आउटपुट में Web Page कैसा दिख रहा है वो आपकी लिंक खुल जाए। जैसे कि ये मैंने इमेज डाली थी, ये मेरी इमेज आ गई है। सिंपल वर्क है, Simple Web Page है एज it is. आपको इसमें एक और बेनिफिशियल वर्क है कि आप इस Web Page को ये Structured Data में भी submit करता है। मैं आपको ये भी टेस्ट करके बता देता हूँ। जैसे मैं Structured Data पे क्लिक करूँगा, ये Google structured data testing tool open करेगा, जहाँ पर ये Web Page का हम सबमिशन देखेंगे कि ये Web Page गूगल पे किस तरीके से submit हो रहा है। हमारा Web Page का टाइटल है demo web page, demo web page का कंटेंट, एक इमेज है। अब ये हमारा Web Page यहाँ पर Structured Data टूल्स पे कैसे जा रहा है वो हम देखेंगे। जैसे इसने बोला कि अब क्योंकि मैंने यहाँ पर आ, मैं अपने लोकल होस्ट से आपको बता रहा हूँ, अब इसका लाइव यूआरएल मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, लाइव यूआरएल डाल देता हूँ।
ये मैंने अपना लाइव URL डाल दिया और रन टेस्ट कर दिया। देखिए आप, आपको लाइव URL करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी वेबसाइट में ही चेंजेस कर रहे हैं तो आप सीधे करेंगे तो आपको सीधे यही ऑप्शन आएगा। ये देखिए, ये Web Page submit हुआ, ये Web Page का डेटा आ गया, URL आ गया, डिस्क्रिप्शन आ गया, नेम आ गया, at the rate type web page. तो इस तरीके से ये हमारा Google Structured Data गूगल पे submit होगा। हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। फर्दर हमें कोई अमेंडमेंट करना है, कोई एडिटिंग करनी है, जैसे मुझे ये पिक्चर को ड्रैग करके मैं किसी और पैराग्राफ पे ले जाना चाहता हूँ तो मैंने किसी और पैराग्राफ पे ले गया। मैं अपने एग्जिस्टिंग प्रीवियसली अपलोडेड कोई पिक्चर को मैं लाना चाहता हूँ तो मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, मेरी वो पिक्चर आ जाएगी। पिक्चर की मुझे साइजिंग करनी पड़ेगी, ये मैं साइजिंग कर देता हूँ। ये दिया हुआ है मैंने, यहाँ पर हाइट मेंशन है, मैंने हाइट हटा दिया, ऑटोमेटिक जो उसकी हाइट है वो ले ले, वेट हंड्रेड परसेंट ले ले, या जो मैं साइजिंग देना चाहता हूँ, जैसे मैं यहाँ हंड्रेड परसेंट ना करके मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ट्वेंटी परसेंट, ये ट्वेंटी परसेंट हो गया, देखिए ऑटोमेटिक एडजस्ट हो गया। अब और जो भी आपको बदलाव है वो आप करके आप इसको सेव कर दीजिए, आपका वो आउटपुट डिज़ायर्ड आउटपुट दिखने लगेगा। जैसे मैं अब इस पिक्चर्स को हटा के वापस नॉर्मल कर देता हूँ और ये सेव कर दिया। मैं कितने भी टाइम्स, कितने भी मल्टीपल टाइम्स इसको अपडेट कर सकता हूँ, सेव कर सकता हूँ, चेंज कर सकता हूँ, न्यू क्रिएट कर सकता हूँ। इस पोर्टल में कोई पेज क्रिएशंस की लिमिटेशंस नहीं है, कितने भी आप क्रिएट कर सकते हैं, कितनी भी फाइल्स अपलोड कर सकते हैं, कितना भी आप उस पर अपडेट कर सकते हैं, कितनी भी बार, कोई लिमिटेशन नहीं है इसमें अपडेट करने की। अगला वीडियोस में हम देखेंगे अगला फंक्शंस, इसका मेनू फंक्शंस देखेंगे कि मेनू में कौन-कौन से ऑप्शंस हैं और मेनू पर्टिकुलर पेज का मेनू या किसी और टाइप ऑफ टाइपो का मेनू किस तरीके से क्रिएट करते हैं, हम ये मेनू ऑप्शन देखेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.